Hello students, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि मैंने पिछली बार आप लोगों से डिस्कस किया था स्पीड के बारे में। मैंने पूरा टॉपिक स्पीड का डिस्कस किया था। उसमें हमने ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन और हमने स्पीड के लिए average speed, uniform speed, variable, constant, मैंने सब चीज़ें आप लोगों को बताई थी। डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट चीज़ें भी मैंने आप लोगों से डिस्कस करी थी। आज मैं आप लोगों से स्पीड से रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल डिस्कस करूंगा और आज हम कंप्लीट करेंगे velocity वाला टॉपिक। और आज हम प्रूव भी करने की कोशिश करेंगे कि आपका velocity और स्पीड के अंदर क्या डिफरेंस है और हम कैसे फाइंड आउट करेंगे कि दोनों के बीच में कौन सा ज्यादा हो सकता है, कौन सा कम हो सकता है, या फिर किसकी वैल्यू आपकी जीरो हो सकती है। Okay students, so most welcome of you all again in Ag physics channel. देखते रहिए आप लोग, हम यहाँ पर बहुत जल्द अपना मोशन चैप्टर कंप्लीट करेंगे। Okay, so let us start our new topic, that is numerical part related to speed and some basic term related to the velocity only. Okay student, you can see now I am giving you one question. बड़ा सिंपल क्वेश्चन है। जैसे कि हमारे पास टोटल डिस्टेंस है, total distance that is how much, 120 kilometre. मान लेते हैं कि हमारे पास टोटल डिस्टेंस 120 किलोमीटर है, ठीक है। कोई भी ऑब्जेक्ट है कि जो 30 किलोमीटर कवर करता है with a velocity of 30 kilometre per hour की स्पीड से, ठीक है। फिर बताना है कि जो बचा हुआ हमारा 90 किलोमीटर है वो उसने कितनी स्पीड से कवर किया, उसने कितनी ऑब्जेक्ट ने कितनी स्पीड से कवर किया, ये चीज हमें फाइंड आउट करनी है, ठीक है। अब हम इसको कैसे फाइंड आउट करेंगे वो देख लेते हैं। Average speed गिवन है यहां पर, Average speed वो आपकी गिवन है 60 किलोमीटर पर आवर। ये आपका क्वेश्चन है, ठीक है। आप इस क्वेश्चन को खुद भी ट्राई कर सकते हैं वीडियो को पॉज करके। मतलब क्या बोला गया है, टोटल डिस्टेंस 120 किलोमीटर दी हुई है, 30 किलोमीटर को 30 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से कवर करता है। 90 किलोमीटर कितनी स्पीड से कवर करेगा अगर आपके पास average speed 60 kilometre per hour है, ठीक है। तो कहने का मतलब हमें सेकंड जो डिस्टेंस बच गई हमारी 90 किलोमीटर, इसके अंदर बताना है कि कितनी स्पीड से मतलब ऑब्जेक्ट मूव करेगा। ठीक है, पहले तो हम यहाँ पर फाइंड आउट करेंगे कि टोटल टाइम कितना है हमारा, कि हमें ये फाइंड आउट करना है। तो इसको मान लेते हैं हम, ये स्पीड आपकी x kilometre per hour है। अगर मैं इसको डायग्राम के अकॉर्डिंग समझने की कोशिश करूं, टोटल जो डिस्टेंस है मेरी, वो डिस्टेंस मेरी कितनी है, 120 किलोमीटर है। कितने किलोमीटर? 120 किलोमीटर। ठीक है, तो इसमें से जो 30 किलोमीटर है, 30 किलोमीटर है, वो किस स्पीड से कवर करता है? 30 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से कवर करता है। ठीक है, तो जो रिमेनिंग कितना है, 90 किलोमीटर, तो हमें फाइंड आउट करना है वो कितने स्पीड से कवर करेगा। तो मान लेते हैं आपका कितना है, x kilometre per hour. ठीक है, तो पहले मान लेते हैं हम कि एवरेज स्पीड उसने टोटल एवरेज स्पीड गिवन है 60 किलोमीटर पर आवर। तो मानते हैं कि फाइंड आउट करना है कि पहले फाइंड आउट करेंगे कि इसने कितना टाइम लिया उसने, कि ए से बी तक जाने में उसने कितना टाइम लिया। ठीक है, सबसे पहले आप सभी स्टूडेंट टोटल टाइम निकालेंगे। तो टोटल टाइम कैसे निकालें? हमारे पास एवरेज स्पीड का फॉर्मूला होता है, average speed is equal to what? Total distance, distance I am taking, divide by total time, right. अब टोटल डिस्टेंस कितना है, एवरेज स्पीड कितना गिवन है, 60 किलोमीटर पर आवर। अब टोटल डिस्टेंस कितनी गिवन है, 120 किलोमीटर अपॉन टोटल टाइम हमें निकालना है। मान लेते हैं टोटल टाइम को हम किससे डिनोट कर रहे हैं, टी से डिनोट कर रहे हैं। किससे डिनोट करें, टी से। अब हम फाइंड आउट करेंगे टोटल टाइम, तो टी is equal to कितना निकलेगा हमारा, 120 अपॉन 60, तो cancel out, we will get here 2r। R हम इसलिए लेंगे क्योंकि यहाँ पर हमारा टाइम है जो आवर्स में है। ठीक है, आप इसको मिनट में भी चेंज कर सकते हैं, सेकंड में भी चेंज कर सकते हैं। अगर आप मिनट सेकंड में चेंज करोगे तो वैल्यू बहुत बड़ी हो जाएगी, जिस वजह से हम इसको आर में ही रखेंगे। ठीक है, अब हम यहां से हमने टाइम फाइंड आउट कर लिया, टाइम आपका कितना निकल गया, 2r निकल गया। ठीक है, अब वो टोटल 120 किलोमीटर जाने में टाइम लेता है कितना, 2r लेता है। से यस और नो। अब फर्स्ट, अब हमारे पास दो इंटरवल है, मान लेते हैं ये आपका सी पॉइंट है, तो मान लेते हैं सी से, जैसे कि जो ए से सी तक का है वो 30 किलोमीटर है हमारा, और वो 30 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से कवर करता है, तो इसके बीच का टाइम निकालो आप। ठीक है, फिर यहां का टाइम निकालना, तो दोनों टाइम का सम किसके बराबर आएगा, 2r के। ठीक है, अब कैसे करें इसको, अब यहां से यहां तक का टाइम निकालो, कितना निकला हमारा, देखो अब यहां पर डिस्टेंस कितना गिवन है, मान लेते हैं D1 कितना है, 30 किलोमीटर, और हमारा स्पीड S1 कितना गिवन है, ये गिवन हमारा 30 किलोमीटर पर आवर, राइट। तो हमें T1 find out करना है, तो हमें पता है S1 is equal to D1 divide by T1। अब find out then S1 is given how much, 30 और D1 is given 30, तो T1 is equal to what, D1 divide by S1। तो we can say this is equal to 30 divide by 30, that is 1 hour. Say yes or no? तो यहां से यहां तक का जो टाइम कितना है आपका, 1 आवर ले रहा है वो, कितना ले रहा है, 1 आवर, ठीक है। अब हम टाइम पीरियड निकाल लेंगे सेकंड वाले, मतलब C से B का, C से B का, इसमें हमारा हमने T1 निकाला कितना, 1 आवर निकाल लिया। अब हमें इसका T2 निकालना है, T2 कितना है हमारा, ठीक है। तो T2 कैसे निकालें, देखिए स्टूडेंट, अब हम यहां से T2 निकालेंगे। T2 कैसे निकालें, तो हमें पता है S2 is equal to what, हमें पता है ना D2 divide by T2, say yes or no। T2 we have to find out। अब we can say D2 divide by what, S2। अब D2 कितना है, D2 means distance, distance is equal to what, D2 is equal to what, 90 kilometre, और S2 is equal to what, x kilometre per hour, x kilometre per hour. Then put here T2 is equal to what, D2 how much there, 90 upon x. So this is equal to T2, we will get there 90 upon x r. Say yes or no? Ab T2 is equal to what, we got here that T2 value 90 divided by x। अब एक बार सुनिए स्टूडेंट, A से C में टाइम लगा उसको 1 hour T1, C से B में उसको टाइम लगा कितना, 90 डिवाइड बाय x, और ये टोटल A से B का टाइम कितना है, 2 our. Say yes or no? तो हम क्या करेंगे कि जो हमारा T1 है और जो हमारा यहाँ पर T2 है उसकी वैल्यू यहाँ पर रखिए, तो हम क्या करेंगे, T1 plus T2 equal to what, capital T, capital T total time ना। अब D1 is equal to what, 1 plus T2 is equal to what, 90 divide by x equal to what, 2। तो आप यहां से x की वैल्यू निकालोगे, वो x value आपका क्या निकल जाएगा, यहां से सेकंड पॉइंट का स्पीड निकल जाएगा। Say yes or no? तो find out x value. So how we will find out, 90 divided by x, तो this one moves another side, we get 1। Say yes or no? तो 90 divided by x equal to what, tell me student, equal to what, equal to what, 1। Then cross multiply, तो we will get x equal to 90 kilometer per hour. So we can say speed in second interval, that is 90 kilometer per hour. Say yes or no student, say yes or no. So simply we got here x is equal to 90 kilometer per hour, that is 90 kilometer per hour. Understood or not? So this is the basic which I told here. Okay.
अंडरस्टूड? आप इसी तरीके से आप और भी क्वेश्चन कर सकते हैं इससे रिलेटेड। क्लियर? ये तो बिल्कुल एक बेसिक चीज थी कि हमें यहाँ पर थोड़ा डिफिकल्ट था ये क्वेश्चन जो मैंने डिस्कस किया। मैंने देखा बुक में एक जगह मिला था मुझे कि भाई इस तरीके के क्वेश्चन भी आपका मिल सकता है, तो आप इस तरीके के बहुत सारे क्वेश्चन आप सभी को क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, अब हम आगे करते हैं अपना टॉपिक। ओके स्टूडेंट्स, तो अब हम डिस्कस कर रहे हैं अपना नया topic velocity. Going to discuss what? Velocity. Which topic going to discuss? That is velocity. Velocity going to discuss. Speed हमारा क्या होता था? स्पीड का देख लेते हैं थोड़ा सा। स्पीड में हम हमेशा क्या लेते थे? या तो हम डिस्टेंस लेते थे या फिर हम क्या लेते थे? टाइम। ठीक है, लेकिन velocity में आप लोगों को एक नई चीज मेंशन हो जाएगी यहाँ पर। ठीक है, इसमें हम डिस्टेंस लेते थे, इसमें हम लेंगे डिस्प्लेसमेंट और सेकंड टर्म क्या लेंगे? टाइम। क्योंकि जो हमारा डिस्प्लेसमेंट होता है ये हमारा कॉम्बिनेशन होता है दो चीजों का, डिस्टेंस प्लस डायरेक्शन। जब कोई भी चीज किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में मूव करती है, ठीक है, मतलब हम इसमें लेते हैं मैग्नीट्यूड, और मैग्नीट्यूड should be ना पर्टिकुलर डायरेक्शन, पर्टिकुलर डायरेक्शन। तो जब हम किसी भी डिस्टेंस को एक पर्टिकुलर फिक्स डायरेक्शन दे देते हैं या फिर किसी मैग्नीट्यूड को एक पर्टिकुलर डायरेक्शन दें, तो वो किसमें बदल जाता है? आपका डिस्प्लेसमेंट में बदल जाता है। तो हम यहाँ पर जो velocity की बात करेंगे तो जो डिस्प्लेसमेंट है ये आपका आता है वेक्टर में, ठीक है, और जो डिस्टेंस आता है ये आपका किसमें आता है? स्केलर में। किसमें आता है? स्केलर में। एक और चीज आप याद कर सकते हो, एस मैंने स्पीड और एस मैंने स्केलर, we मैंने velocity और वी मैंने वेक्टर। तो इस डिस्प्लेसमेंट की वजह से जो आपका velocity है ये आपका वेक्टर क्वांटिटी बन जाता है। तो आप कैसे लिखोगे? Velocity is equal to what? Displacement divide by time. Clear? तो हम क्या कह सकते हैं, तो हम ऐसे बोले when body covers a distance in a particular direction in a given time interval, this is called velocity. We can say that velocity displacement is covered by object in a given time interval is called what? Velocity. So we can say velocity is equal to displacement divided by time. Okay, तो ये बिल्कुल स्पीड की तरह ही है सारा टॉपिक, इसमें कोई ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है समझाने के लिए, कोई डीप एक्सप्लेनेशन नहीं है। तो वही चीज करेंगे, तो velocity की बात करेंगे तो इस केस में we will take here displacement, displacement is the shortest distance between two point और divide by what? Time interval. Clear? तो we can say velocity is equal to displacement divide by time. Clear? अब वन थिंग हम यहाँ पर एक छोटी सी चीज बोलते हैं, यस और नो, वो चीज हमारी क्या है वो देख लेते हैं। अब इसमें भी आप इसको ऐसे डिवीजन लेंगे कि हमारा uniform displacement, non uniform displacement, तो we when we will talk about uniform velocity, when we will talk about uniform velocity, तो जिसको ये यूनिफॉर्म के बारे में नहीं पता वो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में थर्ड फोर्थ पार्ट का लिंक शेयर कर दूंगा, आप वहां से क्लिक करके आप पिछली चीजें समझ सकते हैं, यूनिफॉर्म, नॉन यूनिफॉर्म, वेरिएबल, इनका मतलब क्या है। ठीक है। तो जब मैं नॉन यूनिफॉर्म velocity, जब मैं uniform velocity की बात करूं तो uniform velocity में आपको एक पॉइंट याद रखना है कि हमेशा इसमें क्या रहेगा, जब velocity की बात करें इसमें आ रहा आपका डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट क्या रहेगा आपका इक्वल इंटरवल फॉर्म और divide by time, time also in equal interval of form. Clear? तो in the case of uniform means equal displacement covered by a object in a equal interval of time is called what? Uniform velocity. Clear? So formula for it, uniform velocity, we can say that equal displacement upon equal interval in a equal interval of time. Equal displacement covered by object in a equal interval of time. Clear? So this is the uniform velocity. If we will talk about the graph, तो graph part also will be same. ये सब चीजें मैं पिछली वीडियो में बता चुका हूं मेरे बच्चों, आप वहां से सीख सकते हैं। तो when we will talk a graph in the case of uniform, we will get straight line graph. But I told you that you will take time period on the independent axis or the velocity you will take here, and displacement you will take in this side. Say yes or no? So we will get graph here as I like it. Understood or not, student? Straight line graph we will get. So this is the case of uniform velocity. This is the case of uniform velocity. Say yes or no? And when we will talk about non-uniform velocity, in this case, what will you see? This non-uniform.
तो non uniform means what? Velocity means what? Distance, displacement and time. So it can be in equal interval of time, but displacement will be unequal. Means unequal displacement covered by a object in equal interval of time is called non-uniform velocity. Clear? अब non uniform velocity को we can write non uniform velocity, we can write that is what? Displacement upon time, और displacement will be unequal. Unequal means we can say this is your A point, this is your B point, this C, this point D. So we can see in 1 second it is covering here 10 meter, in 2 second, in next 1 second it is covering we can say 50 meter, और in next second 1 second it is covering 100 meter. तो अब देखो यहाँ पे एक सेकंड में 10 मीटर कवर कर रहा है, यहाँ पे एक सेकंड में 50 मीटर कवर कर रहा है, यहाँ पे एक सेकंड में आपका 100 मीटर कवर कर रहा है। तो टाइम पीरियड आपका इक्वल हो रहा है, ठीक है, लेकिन हर एक पॉइंट पे आपका डिस्प्लेसमेंट अलग अलग है। तो इस तरीके की जो डिस्प्लेसमेंट है वो आपकी क्या रहेगी? अनइक्वल, और unequal displacement we can say non uniform displacement. Say yes or no? So we can say that, so that result we will get, this will be the non-uniform. Clear? So we can say velocity is equal to displacement upon time, or this displacement will be in unequal interval. Clear? Or graph for it will be what? So I told you its graph will be non-linear. It can be as same like it, its graph can be as same like, say yes or no, this displacement or time, displacement or time. So graph will be non-uniform. Say yes or no. So this is the basic thing which I discussed here. Third thing we can say about the average velocity. Average velocity means in the case of speed we were taking here what? क्या ले रहे थे हम स्पीड में? स्पीड में लेते हैं हम डिस्टेंस, और इसमें क्या ले रहे हैं हम? डिस्प्लेसमेंट। इसमें हर एक केस में बदल जाएगा सारा, स्पीड की तरह ही है बिल्कुल complete. If we talk about average speed, the average we can say that is velocity. Average velocity. Average velocity means what? Average velocity means what? Total displacement upon total time. Total displacement upon total time. Clear? Means आप क्या करेंगे, सभी डिस्प्लेसमेंट देखेंगे क्या क्या डिस्प्लेसमेंट गिवन है, और जितना उसमें टाइम लगा तो आप वहां पर लिखेंगे टोटल टाइम। क्लियर? तो formula will be what? Average velocity is equal to what? Total displacement upon total time. Again I am telling, speed के केस में हम डिस्टेंस लेते थे मेरे बच्चों, और मतलब velocity के केस में हम डिस्प्लेसमेंट लोगे। जो मैंने वीडियो बनाया 40-50 मिनट का स्पीड के ऊपर, वो सारा आप velocity से भी कनेक्ट कर सकते हो। velocity से कैसे कनेक्ट करोगे आप लोग? वहां पर बस आपको डिस्टेंस की जगह पे डिस्प्लेसमेंट कर देना है, बिल्कुल सेम चीजें रहेंगी। ठीक है? तो average velocity is equal to total displacement upon total time. Say yes और नो?
क्लियर। अब हम इसका यूनिट डिस्कस कर लेते हैं। यूनिट क्या रहेगा? यूनिट भी सेम रहेगा, यूनिट सिस्टम। क्लियर। अब हमें पता है जो velocity है वो हमारा क्या है, displacement upon what, time, displacement upon time. अब displacement in SI system, SI system unit of it what, displacement measured in meter, time measured in second. Clear, this is the SI system. ये चीज भी मैंने पीछे वीडियो में बताया है, ठीक है। और सीजीएस सिस्टम में क्या बनेगा आपका इसका unit, this is centimetre per second, this is centimetre per second. तो we can say this unit system is the CGS system और this unit system is the SI system. Clear. तो इसका यूनिट सिस्टम हो गया। सही है नो? तो आप लोगों को यहां से बिल्कुल क्लियर हो गया कि velocity कैसे हो सकता है। ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन में मैं आप सब कुछ बता दूंगा, इसमें सब कुछ कैसे आपको स्लोप वर्क करेगा, कैसे आपका एरिया वर्क करेगा, सब चीजें मैं वहां पर बताऊंगा। अब देखिए स्टूडेंट, यहाँ पे velocity equal to displacement upon time, SI unit metre per second, CGS unit centimetre per second, same unit speed की तरह रहेगा। और इसमें डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन होने की वजह से जो आपका velocity है, velocity आपकी कैसी क्वांटिटी है, ये वेक्टर क्वांटिटी है, क्योंकि इसमें आपका डायरेक्शन गिवन है। This is a vector quantity, this is a vector quantity. Okay, going to discuss numerical related to velocity. Listen carefully student. एक न्यूमेरिकल डिस्कस करते हैं, देखिए ध्यान से। मान लेते हैं आपके पास एक पॉइंट ए है, this is a A point और this is our B point, B point, ठीक है। अब एक बात सुनिए स्टूडेंट, मान लेते हैं जो टोटल डिस्टेंस है इनके बीच में वो 100 मीटर है। कितने मीटर? 100 मीटर। और ये 100 मीटर वो कवर करता है 50 सेकंड में। कितने सेकंड में कवर करता है? 50 सेकंड में। तो यहाँ पर आपको डिस्टेंस भी निकालना है और डिस्प्लेसमेंट भी निकालना है। कहने का मतलब velocity भी निकालना और स्पीड भी निकालना है। तो स्पीड कितना आपका? Speed is equal to what? We can say distance also this one, displacement also this one. तो we can say speed is equal to what? Distance upon time. A to B, distance divided by time. तो आपका कितना निकलेगा speed? Speed is equal to what? 100 divided by 50 will get 2 meter per second, right? अगर मैं velocity की बात करूं, velocity की बात करूं तो velocity के केस में आपका क्या है, डिस्प्लेसमेंट कितना है यहाँ पर? एक बार मैं बता दूं, यहाँ पे जो डिस्टेंस होता है वो ग्रेटर होता है डिस्प्लेसमेंट से, लेकिन जो डिस्टेंस है वो आपका इक्वल भी हो सकता है डिस्प्लेसमेंट के। इसमें आपको बोलना नहीं है, डिस्टेंस हमेशा डिस्प्लेसमेंट से ग्रेटर होता है, लेकिन कई पर्टिकुलर केसेस में आपका इक्वल भी हो सकता है, लेकिन कभी भी डिस्प्लेसमेंट डिस्टेंस से बड़ा नहीं होगा। क्लियर? मतलब डिस्प्लेसमेंट डिस्टेंस से बड़ा पॉसिबिलिटी नहीं है, ये पॉसिबिलिटी नहीं है कि कई बार ये सोचो आप कि भाई जो आपका जो कई बार क्या होता है कि भाई जैसे मैंने लिखा यहाँ पर डिस्टेंस डिस्टेंस, ठीक है, डिस्टेंस कभी भी छोटा नहीं होगा किससे, डिस्प्लेसमेंट से, ठीक है ना, ये आपका रिलेशन नहीं है, हमेशा डिस्टेंस बड़ा होता है डिस्प्लेसमेंट से, बस रेयर केसेस में हो जाए अगर कहीं तो डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट के इक्वल हो जाता है, ठीक है, लेकिन वो उससे बड़ा नहीं होगा, ठीक है। अब एक बात देखिए, यहाँ पर डिस्टेंस भी गिवन और डिस्प्लेसमेंट भी गिवन है, दोनों केसेस में आपका 100 किलोमीटर ही रहेगा, तो आपका velocity कैसे निकालोगे, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, तो will get how much, this is equal to 2 metre per second. देखो यहाँ पर ये आ रहा है equal velocity, means speed equal to velocity, speed equal to velocity. अगर मैं इसको देखूं ए से बी और बी से ए तक वापिस आने तक की स्पीड बताओ, वापिस आने तक की स्पीड बताओ, भाई वो ए से बी पर गया फिर वापिस बी से ए पर आ गया, तो दोनों केस में velocity बताओ और स्पीड बताओ। जब हम स्पीड की बात करेंगे, स्पीड का मतलब क्या है, स्पीड के केस में आपको क्या लेना है, डिस्टेंस, और डिस्टेंस आपका नेगेटिव तो नहीं होता, तो डिस्टेंस में क्या रहेगा, टोटल ए टू बी और बी टू ए, कितना हो गया डिस्टेंस आपका, 100 प्लस 100 कितना हो गया आपका 200 मीटर डिवाइड बाय 50 जाने का टाइम और 50 आने का, तो टाइम कितना हो गया 100 सेकेंड, तो will get here what same 2 metre per second. से यस और नो। अगर मैं यहां पर मतलब velocity फाइंड आउट करूं आने और जाने की, तो क्या होगा, जब वो ए से बी तक गया 100 मीटर, डिस्प्लेसमेंट की बात कर रहा हूं, ए से बी तक गया 100 और जब वापस आया तो -100, तो ए पर जब पहुंचा तो टोटल डिस्प्लेसमेंट कितना हो गया 0, और अपॉन टाइम कितना लगा 100 सेकेंड, तो आपका कितना रिजल्ट निकला 0 मीटर पर सेकेंड। तो velocity का पॉइंट क्या निकल गया आपका 0। तो देखो अब इक्वल नहीं दिख रहा, अब इक्वल नहीं है, स्पीड ज्यादा हो गया, velocity है नहीं। क्लियर। तो ये आपको पॉइंट माइंड में रखने हैं कि किस केस में आपको डिस्प्लेसमेंट लेना और किस केस में आपको डिस्टेंस लेना, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कि speed is equal to distance upon time और velocity is equal to displacement upon time, और डिस्प्लेसमेंट can be 0, minus और प्लस, और लेकिन speed always will be positive, this is the additive quantity. Clear. तो यहां से आपको बिल्कुल क्लियर हो गया कि आपको स्पीड और velocity के बारे में जो डिफरेंस पता चल गया। ओके, तो यहां पर हम लिख सकते हैं कि जो velocity है वो may be more than that of speed, कभी वो ज्यादा नहीं होता velocity, ठीक है ना। अब एक और छोटी सी चीज मैं यहां पर समझाने की कोशिश कर रहा हूं, ध्यान से देखना, ठीक है। ये टॉपिक आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में हमेशा पूछा जाता है, ठीक है। जैसे कि हमने बात करी velocity, ठीक है, एक मैंने बात करी किसकी, स्पीड की। अब मैं दोनों को डिस्कस करूंगा किसके केस में, सर्कुलर केस में। circular motion है आपका ऑब्जेक्ट के पास, ऑब्जेक्ट के पास कैसा मोशन है, circular motion. अब circular motion में क्या करें हम, मान लेते हैं कोई ऑब्जेक्ट सर्कुलर फॉर्म में मूव कर रही है और क्या उसके पास स्पीड रहेगा, क्या उसके पास velocity है, वो चीज हमें फाइंड आउट करनी है। ठीक है, तो मान लेते हैं ये आपकी कोई ऑब्जेक्ट है। ठीक है, अब ये ऑब्जेक्ट आपका ये सेंटर पॉइंट है। अब ऑब्जेक्ट इसके चारों तरफ, फिक्स पॉइंट के चारों तरफ ऐसे कंटिन्यूअसली रोटेट कर रही है। अब हम स्पीड लें, velocity लें, क्या चीज लें, क्या चीज लें। अब देखो मान लेते हैं सेंटर पॉइंट है, इस पॉइंट को हमने रख दिया यहाँ पर ओ पॉइंट, और इसके चारों तरफ एक आपके ऑब्जेक्ट है वो आपके ऐसे मूव कर रहा है। ठीक है, वो आपका क्लॉकवाइज हो सकता है, एंटी क्लॉकवाइज कैसे भी हो, तो ऑब्जेक्ट आपका ऐसे रोटेट कर रहा है। तो इसमें मैं स्पीड लूं या फिर velocity लूं? पहले तो एक बात सुनिए स्टूडेंट, जब कोई ऑब्जेक्ट रोटेट करता है क्या उसकी कोई पर्टिकुलर डायरेक्शन होती है? पर्टिकुलर डायरेक्शन होती है? नहीं होती। एक बात सुनो, पहली बात तो आप लोगों के माइंड में आता है क्वेश्चन कि सर सर्कुलर बॉडी के रोटेशन को डायरेक्शन कैसे फाइंड आउट करें, डायरेक्शन में कैसे पता करें? तो डायरेक्शन फाइंड आउट किया जाता है टेंजेंट की हेल्प से। किसकी हेल्प से फाइंड आउट किया जाता है? टेंजेंट। मतलब जैसे मुझे इसकी डायरेक्शन पता करनी है सर्कल की या किसी कर्व की, मान लीजिए कोई कर्व है, इसकी डायरेक्शन ऐसे है, तो इसकी डायरेक्शन कैसे फाइंड आउट करें? तो आप क्या करो, एक स्ट्रेट लाइन इसको टच करते हुए ऐसे एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दो, तो आपको ये ऐसे डायरेक्शन मिलेगा इसका। तो जो ये लाइन होती है टेंजेंट, और ये जो कर्व है उसके ऊपर जब जो टच करती लाइन आप ड्रॉ करोगे तो ये लाइन आपकी टेंजेंट होती है। ठीक है, टेंजेंट की पहचान और होती है। मान लीजिए सर्कल है, इस पे आपने ऐसे टेंजेंट ड्रॉ किया, तो टेंजेंट जो लाइन होती है वो रेडियस के साथ 90 डिग्री एंगल बनाती है। ठीक है ना, तो हम इससे टच करते हुए लाइन ड्रॉ करते हैं और वो लाइन आपकी क्या होगी, टेंजेंट होगी। तो ये टेंजेंट उसकी डायरेक्शन को बताएगा, circular motion की डायरेक्शन को कौन बताएगा, टेंजेंट। टेंजेंट आप कहीं भी लगा सकते हो। देखो इसकी फाइंड आउट करूंगा, इसकी फाइंड आउट करूंगा, इसकी फाइंड आउट करूंगा, इसकी कितनी डायरेक्शन है सर्कल की बताओ मुझे। कोई फिक्स डायरेक्शन है ही नहीं, हर एक पॉइंट पे आपको अलग डायरेक्शन मिलेगी। तो जिस वजह से आप लोगों का इसके बाद डायरेक्शन का पार्ट होता ही नहीं है। और जब डायरेक्शन का पार्ट नहीं है तो ये किस में आएगा आपका, स्केलर फॉर्म में आ जाएगा। कौन से फॉर्म में आएगा, स्केलर में। तो अब स्केलर फॉर्म में इसकी स्पीड लें या फिर velocity लें, वो हम पता करने की कोशिश करते हैं। देखना स्टूडेंट, ध्यान से देखना। अब हम सर्कुलर केस में पढ़ते हैं। ये आपका सर्कल है, ठीक है, ये आपका सेंटर पॉइंट है। अब ऑब्जेक्ट आपका रोटेट कर रहा है सर्कल में, जब आप फाइंड आउट करोगे हर एक पॉइंट पे, तो आप लोगों को हर एक पॉइंट पे उसकी जो स्पीड मिलेगी वो सेम मिलेगी। क्या मिलेगी? सेम। जब आपकी कोई देखो कोई चीज आप कैसे रोटेट कर ले, कंटिन्यूअसली रोटेट करेगी, तो उस केस में आप लेंगे स्पीड। velocity तो ले नहीं सकते क्योंकि इसके पास डायरेक्शन है ही नहीं, हर एक पॉइंट पे डायरेक्शन अलग है, कोई पर्टिकुलर डायरेक्शन ही नहीं है। तो जिसकी डायरेक्शन नहीं होती वो किस में आ जाता है? स्केलर में। तो अब ये रोटेट कर रही है और रोटेट कर रही है तो इसका मतलब इसके अंदर कुछ डिस्प्लेसमेंट भी होगा, वो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट होता है वो आपके सिलेबस में नहीं है, कुछ डिस्प्लेसमेंट भी होगा, और जब वो डिस्प्लेसमेंट होगा किसी भी डायरेक्शन में तो उसको कुछ टाइम भी लगेगा, तो डिस्प्लेसमेंट डिस्टेंस रहेगा आपके पास। देखो डिस्टेंस ले रहे हैं ना, डायरेक्शन नहीं है, तो डायरेक्शन भी होगी, डायरेक्शन यहाँ पर नहीं है। जब डायरेक्शन नहीं है तो हम क्या लेंगे यहाँ पर? डिस्टेंस, और टाइम भी आपके पास, और डिस्टेंस बाय टाइम आपको क्या मिलेगा? स्पीड। तो जब मैं हर एक पॉइंट पर देखूंगा, किसी भी पॉइंट पर देखूंगा, तो हर एक पॉइंट पर वो जो आपका स्पीड रहेगा वो सेम रहेगा। ठीक है, मान लीजिए इस पॉइंट पर आपका 2 मीटर पर सेकंड है, इस पॉइंट पर आपका 2 मीटर पर सेकंड है, इस पॉइंट पर आपका 2 मीटर पर सेकंड है, इस पॉइंट पर भी आपका कितना है? 2 मीटर पर सेकंड। तो जब आपका हर एक पॉइंट पर 2 मीटर पर सेकंड मिल रहा है स्पीड, तो हम यहाँ पर क्या पॉइंट रखेंगे? हर एक पॉइंट पर 2 मीटर पर सेकंड, तो इसका मतलब सब पॉइंट पे स्पीड क्या है? स्पीड क्या है आपका? सेम है ना, तो सेम है तो हम क्या बोलेंगे यहाँ पर कौन सी स्पीड है? Uniform speed है। कौन सी स्पीड है? Uniform speed है। तो एक बात याद रखना, जब कोई circular motion की बात करते हैं तो circular motion के केस में ऑब्जेक्ट के पास कौन सी स्पीड होती है आपकी? Uniform speed होती है। ठीक है, क्योंकि जब हर एक पॉइंट पर स्पीड आपका सेम रहेगा तो उसके रिगार्डिंग हम यहाँ पे बोलेंगे कि object has the only uniform speed. सही है नो? अब एक बात सुनो, अब uniform speed तो हमारे पास है, तो velocity कौन सी है इसके पास? velocity फाइंड आउट करनी है हमें, velocity कैसे फाइंड आउट करें हम? अब देखिए स्टूडेंट, दोबारा देखिए, मान लेते हैं हम इसके 4 पॉइंट सेलेक्ट कर लें, 1 पॉइंट, 2 पॉइंट, 3 पॉइंट, 4 पॉइंट। ठीक है, अब यहां पर देखो, ये आपका ईस्ट है, ये आपका वेस्ट है, ये आपका नॉर्थ है, ये आपका कौन सा पॉइंट है? साउथ पॉइंट है। अब इस केस में देखिए, अब जब मैं इस देखो, अगर ये ऐसे रोटेट कर रहा है, ये ऐसे रोटेट कर रहा है, तो मैं इस पॉइंट की बात करूं, ये आपका 2 मीटर पर सेकेंड, तो इस पॉइंट का डायरेक्शन कहां है आपका? नॉर्थ डायरेक्शन है। ठीक है, तो उसी तरीके से डायरेक्शन की बात कर रहा हूं मैं, नॉर्थ डायरेक्शन है। इसी तरीके से इस पॉइंट की बात करूं, ये आपका 2 मीटर पर सेकंड है, कौन सा डायरेक्शन हो गया? वेस्ट डायरेक्शन हो गया। ये आपका कौन सा हो गया? साउथ डायरेक्शन हो गया 2 मीटर पर सेकंड, और ये आपका कितना रहेगा? 2 metre per second east direction, क्योंकि मैं हर एक पॉइंट पर जो मैग्नीट्यूड ले रहा हूं बिल्कुल सेम ले रहा हूं। तो हर एक पॉइंट पर देखो मैग्नीट्यूड तो सेम है, 2 metre per second, 2 metre per second, 2 metre per second, 2 metre per second, okay ना। जब मैं हर एक पॉइंट पर डायरेक्शन अलग अलग ले रहा हूं, मैग्नीट्यूड सेम है, तो डायरेक्शन अलग अलग होने की वजह से देखो ये ऊपर जा रहा है, ये उधर जा रहा है, ये नीचे जा रहा है, ये आपका उधर जा रहा है।
क्लियर ना? अब जब हर एक पॉइंट पे उसका डायरेक्शन बदल रहा है तो इसका मतलब उसकी वैल्यू भी चेंज हो रही है। मान लेते हैं भाई नॉर्थ में आपका पॉजिटिव है तो वेस्ट में आपका नेगेटिव है, साउथ में आपका नेगेटिव है, ईस्ट में आपका पॉजिटिव है, ठीक है ना। तो कहीं पे प्लस आ रहा है, कहीं पे माइनस आ रहा है मैग्नीट्यूड फॉर्म में, तो डायरेक्शन अलग होने की वजह से कहीं पे आपका 2 मीटर पर सेकंड आपका ईस्ट है, अब फिर डायरेक्शन चेंज होगी, 2 मीटर पर सेकंड किस में हो गया आपका, ये आपका वेस्ट में हो गया। क्लियर? अब इसी तरीके से 2 मीटर पर सेकंड अब किस में हो गया आपका, साउथ में हो गया, और 2 मीटर पर सेकंड अब किस में हो गया आपका, we can say that is north हो गया। तो हर एक पॉइंट पर उसका डायरेक्शन चेंज हो रहा है। तो जब उसकी डायरेक्शन हर एक चारों पॉइंट पे चेंज हो रहा है तो जिस वजह से वो velocity मतलब स्पीड आपका यूनिफॉर्म रहेगा, लेकिन velocity आपका कैसा हो जाएगा, non uniform means variable velocity. कैसा हो जाएगा आपका, variable velocity means we can say it has a non uniform velocity, non uniform velocity, और we can say variable velocity. Say yes और नो? तो एक बात याद रखना, जब कोई ऑब्जेक्ट circular motion में रोटेट करती है तो उसका मैग्नीट्यूड अगर सेम है हर एक पॉइंट पर तो उस टाइम पे स्पीड उसकी यूनिफॉर्म रहेगी, डायरेक्शन उसमें ले नहीं सकते क्योंकि उसके पास पर्टिकुलर फिक्स डायरेक्शन नहीं है। लेकिन जब हम बात करते हैं velocity की तो वेरिएबल उसके पास velocity कैसा रहेगा, उसके पास नॉन uniform velocity रहेगा और वो velocity आपका कैसा रहेगा, वेरिएबल velocity. ठीक है, तो circular motion में किसी भी पर्टिकुलर डायरेक्शन को डिफाइन नहीं किया जा सकता। उस डायरेक्शन ना होने की वजह से वो नॉन यूनिफॉर्म, इसमें Uniform speed में आ जाता है और नॉन uniform velocity में आ जाता है। लेकिन हम यहां पर लिख सकते हैं, यहां इसी केस में Uniform speed भी उसी circular motion की है और वो जो नॉन यूनिफॉर्म इक्वल है, नॉन यूनिफॉर्म किसके लिए है, velocity के लिए। क्लियर? इस चीज को आपको माइंड में सेट करना है। इस चीज की हेल्प जब मैं आप लोगों को एक्सेलरेशन डिस्कस करूंगा उस टाइम पे आप लोगों को बताऊंगा। ओके स्टूडेंट, तो next video I will create on acceleration. Okay student, God bless you all.